पिछले एक साल से लॉकडाउन की वजह से दूध उत्पादक किसान आर्थिक संकट से जूझ रहे हैं। Corona महामारी और लॉकडाउन का कारण देते हुए प्राइवेट कंपनी और सरकार ने प्रति लीटर छह रुपए भाव कम कर दिए। पशु खाद्य और बढ़ती महंगाई के चलते दूध व्यवसाय सबसे नुकसानदायक हो गया। इसके विरोध में अनेक बार सामाजिक संस्था और किसान सभा ने आंदोलन किया, परंतु समस्या हल होने का नाम नहीं ले रही है। पानी की बोतल प्रति लीटर बीस रुपए खरीदी जाती है, परंतु आज के समय में दूध का भाव पंद्रह रुपए लीटर है। Corona काल में भी पानी बोतल की कीमत में कोई फर्क नहीं आया है। ग्राहकों को प्रति लीटर छप्पन रुपए दूध खरीदना पड़ता है, परंतु किसान को मूल्य मात्र पंद्रह रुपए लीटर दिया जाता है। बाकी सारा मुनाफा सरकार और प्राइवेट कंपनी कमा रही है, ऐसा दूध उत्पादक किसानों का कहना है। लॉकडाउन हो या आर्थिक मंदी, पेट्रोल डीजल की कीमत में उसका कोई परिणाम नहीं होता है। फिर किसानों की दूध की कीमत में गिरावट क्यों? ये सवाल किसान पूछ रहे हैं। सामाजिक संस्था और किसान सभा के विरोध प्रदर्शन के बाद महाराष्ट्र सरकार के पशु और दुग्ध विकास मंत्री सुनील केदार ने दूध के भाव बढ़ाने का आश्वासन दिया। साथ ही गन्ना किसानों की तरह दूध उत्पादक किसानों को लागत मूल्य से अधिक मुनाफा दिया जाए, उसके लिए एफआरपी का विशेष कानून लाया जाएगा। परंतु अभी तक न दूध की कीमत बढ़ी और न ही एफआरपी का कानून लगा लिया गया। एक लीटर दूध की लागत मूल्य प्रति लीटर सत्ताईस रुपए आती है और दूध डेयरी पर पंद्रह रुपए मूल्य दिया जाता है। माजरगांव क्षेत्र के किसानों से बात करने पर उन्होंने बताया कि दूध का जितना मूल्य हमें मिल रहा है, उससे ज्यादा खर्चा लागत में जाता है। सर की खल की कीमत हजार रुपए से बढ़कर सोलह हजार रुपए हो गई है और दूध के भाव तीस रुपए से कम होकर पंद्रह रुपए पर आ गए। हमारे दूध से अच्छी कीमत तो पानी को मिल रही है। पानी बीस रुपए प्रति लीटर बिक रही है। अगर यही हाल रहा तो कुछ महीनों में हमें मजबूरन पशु बेचने पड़ेंगे। महाराष्ट्र सरकार हमारी मांगों पर ध्यान दे और जल्द से जल्द दूध के भाव बढ़ाए। BCN NEWS के लिए बाजार गांव से विलास उइके की रिपोर्ट।